कांवड़ यात्रा के दौरान दुकानदारों को नेम प्लेट लगाने के लिए दिए गए आदेश पर उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी राष्ट्रीय लोक दल के नेता और केंद्रीय मंत्री जयंत चौधरी ने सरकार से फैसला वापस लेने को कहा था। इसके बाद से ही सपा ये दावा कर रही थी कि जयंत एक बार फिर सपा के साथ आ सकते हैं। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष जयंत चौधरी ने सपा चीफ अखिलेश यादव का साथ छोड़कर भाजपा की एनडीए का दामन थाम लिया था। जयंत ने बीजेपी के साथ मिलकर दो सीटों पर चुनाव लड़ा और जीत भी हासिल की। अब जयंत चौधरी मोदी सरकार में मंत्री हैं और उनकी पार्टी एनडीए में शामिल है। मगर पिछले कुछ दिनों से जयंत चौधरी ने बीजेपी सरकार के कुछ फैसलों को लेकर खुले तौर पर अपनी नाराजगी जाहिर की है। इसी को लेकर सियासी कयास लगाए जा रहे हैं कि क्या यूपी की राजनीति में एक बार फिर बड़ा परिवर्तन हो सकता है। क्या एक बार फिर रालोद चीफ जयंत चौधरी पाला बदलकर अखिलेश से हाथ मिला सकते हैं? अब खुद अखिलेश यादव ने सवाल का जवाब दिया है। एक न्यूज चैनल के साथ खास बातचीत के दौरान समाजवादी पार्टी के चीफ अखिलेश यादव से पूछा गया कि क्या आपको उम्मीद है कि जयंत चौधरी फिर से आपसे हाथ मिला सकते हैं? इस सवाल के जवाब में सपा चीफ ने जो जवाब दिया वह अब राजनीतिक हलकों में चर्चा का विषय बन गया है। इस सवाल का जवाब देते हुए अखिलेश यादव ने कहा कि राजनीति में किसकी क्या मजबूरी है उसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते हैं, लोग जहां जाना चाहते हैं जा सकते हैं। उन्होंने कहा कि हमारे पास देने के लिए क्या है, हमारे पास ना बजट है और ना ही मंत्री पद है, हम क्या दे सकते हैं? लोग वही जाते हैं जहां कुछ लाभ होता है, हमारे पास अभी कोई लाभ नहीं है। आपको बता दें कि कांवड़ यात्रा के दौरान दुकान पर दुकान मालिकों और कर्मचारियों के नाम लिखवाने का आदेश योगी सरकार ने दिया था। इसको लेकर भारी विवाद हुआ था। योगी सरकार के इस फैसले के खिलाफ रालोद चीफ जयंत चौधरी ने भी अपना बयान दिया था। उन्होंने साफ कहा था कि फैसला बीजेपी ने ज्यादा सोच समझकर नहीं लिया है, बस ले लिया गया है, इसलिए सरकार इस पर टिकी हुई है। जयंत ने कहा था कि अभी भी समय है कि सरकार को यह फैसला वापस ले लेना चाहिए। इसी के बाद से कयास लगाए जा रहे थे कि क्या जयंत और बीजेपी में सब ठीक है। वैसे जहां तक जयंत चौधरी की बात है, लोकसभा चुनाव से पहले आरएलडी का गठबंधन सपा के साथ था और जयंत चौधरी विपक्षी इंडिया गठबंधन का हिस्सा थे। लेकिन लोकसभा चुनाव से ऐन पहले एनडीए सरकार ने चौधरी चरण सिंह को जब भारत रत्न देने का ऐलान किया तो उसके बाद जयंत चौधरी ने एनडीए का दामन थाम लिया। एनडीए के तीसरी बार सत्ता में आने के बाद वह केंद्रीय राज्य मंत्री बने और यूपी में उनकी पार्टी के नेताओं को मंत्री बनाया गया। लेकिन लोकसभा चुनाव में बीजेपी के खराब प्रदर्शन के बाद से खास तौर पर पश्चिम यूपी में सियासी परिस्थितियां बदल रही हैं। ऐसा इसलिए भी क्योंकि पश्चिमी यूपी में जाट और मुस्लिम रालोद के परंपरागत वोटर रहे हैं।
2013 के मुजफ्फरनगर दंगों के बाद वो वोट बैंक छिटक गया, लेकिन 2022 के बाद से फिर से जयंत चौधरी अपनी खोई हुई सियासी जमीन पाने के में कुछ हद तक कामयाब रहे। उनका विरोध भी उसी पृष्ठभूमि में जोड़कर देखा जा रहा है। इस तरह बीजेपी के अंदर खाने और सहयोगी दलों की तरफ से उठ रहे सवालों के बीच हैरानी की बात यह है कि सीएम योगी आदित्यनाथ ने कोई टिप्पणी नहीं की है और वो चुपचाप सरकार के कामकाज में जुटे हुए हैं। जानकार इससे भी ज्यादा इस बात को लेकर आश्चर्य जता रहे हैं कि बीजेपी के अंदर खाने से बढ़ते विरोध के बावजूद संगठन की तरफ से कहीं सख्ती दिखाने वाली बात नजर नहीं आ रही है। इन सबको देखते हुए विश्लेषकों का कहना है कि बहुत संभव है कि बीजेपी 10 सीटों पर होने वाले उपचुनावों तक संभवतः चुप्पी साधे रहेगी और पार्टी के भीतर और सहयोगियों की तरफ से उठते सवालों के जवाब उपचुनाव के नतीजों के बाद दिए जा सकते हैं। आप ये चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए Khabarwala24 न्यूज़।